नमस्कार मित्रों, REET सामाजिक विज्ञान में कुछ टॉपिक नए जुड़े हैं। आप लोगों ने पढ़ लिए होंगे और नहीं पढ़े हैं तो हम देख लेते हैं, और पढ़ लिए हैं फिर भी ये जो RBSE बोर्ड की पुस्तक है जिसमें कि 2019 वाला जो उसका संस्करण था उसमें ये दे रखे हैं। ऑनलाइन जो अवेलेबल है पुस्तकें 2016-17 की, उनमें ये नहीं है। तो उपभोक्ता और विधिक जागरूकता, सूचना का अधिकार, थोड़ा तो ये चैप्टर है, और फिर इसमें आगे चैप्टर है मुद्रा, मुद्रा के कार्य, बैंक, देसी बैंकर, साहूकार, बचत साख, तो इत्यादि को थोड़ा पढ़ लें। तैयार हैं आप? बताइए। चलो देख लेते हैं, लाइन टू लाइन पढ़ लें, जहाँ इंपॉर्टेंट चीज़ लगेगी उसको आपके लिए जो है वो हाईलाइट कर देंगे। शुरू करें? चलो शुरू करते हैं। तो उपभोक्ता एवं विधिक जागरूकता और सूचना का अधिकार, इसमें थोड़ा ही चैप्टर जो है मैंने लिया है, आगे और देखेंगे अगली PDF में। उपभोक्ता क्या होता है? वस्तु का अंतिम रूप से उपभोग करने वाला। जैसे मान लीजिए ये पेन है, ये दुकानदार ने बेचा, तो दुकानदार ने तो लाभ के लिए बेचा, एक रुपया पचास पैसे बचे होंगे उसके। मैंने इसको खरीदा, काम में लिया और इसके इस्तेमाल किया, शय ख़त्म कर दी, तो ये क्या हुआ, मैं इसका उपभोक्ता हो गया। विधिक जागरूकता का मतलब कि कानूनन हमारे अंदर जागरूकता होनी ज़रूरी है कि अगर हम ठगे जाते हैं तो हमें क्या करना चाहिए। इसी के साथ सूचना का अधिकार। तो ये चैप्टर 18 है। अब मेरे ख्याल से अब आ, हम जो है पहले ये ले लेते हैं मुद्रा वाला, ठीक है। मुद्रा के यहाँ एक पेज वो कहाँ रहा पता नहीं, चलो मैं आपको बता देता हूँ कि मुद्रा के यहाँ कुछ कार्य बताए गए हैं। मुद्रा क्या होती है? मुद्रा यानी कि लेन देन का जो माध्यम होता है उसे मुद्रा कहते हैं। अलग-अलग देशों में अलग-अलग नाम हो सकता है, जैसे भारत में रुपया, जापान में येन, ठीक है, चीन में युआन, अमेरिका में डॉलर, इस तरह से। तो मुद्रा को अन्य संपदाओं से पृथक करता है। मुद्रा का माध्यम में उपयोग विनिमय क्रिया को सुविधाजनक बना देता है। खाते की इकाई या मूल्य का मापक। मुद्रा क्या है? मुद्रा मूल्य का मापक है। इसका तात्पर्य है कि मुद्रा मूल्य के सामान्य मापक का कार्य करती है। इसकी सहायता से सभी वस्तुओं और सेवाओं के मूल्य को मुद्रा के रूप में व्यक्त किया जा सकता है। पैमाने पर अनेक वस्तुओं और सेवाओं के विनिमय मूल्य, विनिमय का मतलब एक्सचेंज, लेन देन, समान इकाई मुद्रा में व्यक्त करके एक उचित लेखा तंत्र जो है किया जा सकता है, यद्यपि मूल्य के एक मापक के रूप में। मुद्रा की बड़ी समस्या यह है कि इसका स्वयं का मूल्य परिवर्तित होता है।
मुद्रा का क्या है, खुद का मूल्य भी परिवर्तित होता रहता है, मगर ध्यान रखना आपको कि मुद्रा एक मूल्य का मापक है। मान लीजिए कि भाई ये पेन जो है वो कितना महंगा होगा, तो आपने सोचा कि दस रुपये का होगा, पाँच का होगा, बीस का होगा, तो पाँच, दस, बीस ये क्या है, ये इसका मापक है, इसकी मापने के लिए जो है वो तरीका है। तो मूल्य का मापक है मुद्रा और एक इकाई के रूप में काम में आती है। विलंबित भुगतानों की मानक। दोस्तों आपको लग रहा है कि कोई पेज रह गए हैं तो मैं कोशिश करूंगा कहाँ रह गए, मैंने PDF तैयार की थी, मुझे भी लग रहा है थोड़ा एक दो पेज रह गए, तो आप चिंता नहीं करें, पार्ट टू में अपन उनको देख लेंगे। विलंबित भुगतानों की मानक मुद्रा जो है वो क्या होता है, विलंबित भुगतान, यानी मान लीजिए आपने कहा कि चलो इसका दस दिन बाद जो है इसका मूल्य चुका देंगे, आपने पेन खरीदा या किताब खरीदी, तो दस दिन बाद आप उनको जो चुका रहे हैं तो वो मुद्रा के रूप में चुका रहे हैं, तो जिसके द्वारा स्थगित या भावी जो लेन देन है वो सरलता से निपटाए जा सकते हैं। जो भुगतान तत्काल न करके भविष्य के लिए टाल दिए जाते हैं वे स्थगित भुगतान कहलाते हैं कि भाई उधार के आगे दे देंगे। चूंकि ऋण भी एक प्रकार का स्थगित भुगतान है कि ऋण हमने उधार लिया देंगे, तो ऋणों को भी मुद्रा के रूप में चुकाया जाना सर्वाधिक सरल है। भाई आपके पास कोई भी प्रकार के रुपए या कोई उधार है तो चुका सकते हैं। मूल्य अन्य संपदाओं की तुलना में अधिक स्थिर रहता है, उसमें सामान्य स्वीकृति का गुण पाया जाता है, अतः मुद्रा को भुगतानों का श्रेष्ठ मानक माना जाता है। जैसे मान लीजिए आपको कोई वस्तु खरीदी आपने, तो आपको उसको देना है, कहा कि भाई हम इसका प्रतिफल जो आपको थोड़ा रुक के देंगे, तो प्रतिफल के रूप में आप उसको वस्तु लौटाएंगे, तो वो हो सकता है कि आज आपने किसी से एक बोरी अनाज लिया, आप उसको पाँच साल बाद या एक साल बाद, छः महीने बाद वापस एक बोरी अनाज दो तो उसका मूल्य गिर गया होगा, ख़राब हो गया होगा, मगर आप उसको मुद्रा दे दोगे तो वो सबसे ज़्यादा प्रसन्न होगा, ठीक है ना, मुद्रा का नाम लेते ही। तो मुद्रा मूल्य का भंडार, मुद्रा जो है वो मूल्य का भंडार है, इसका तात्पर्य है। अब यहाँ क्वेश्चन किस प्रकार का बनेगा, सीधे विशेषताओं से बन सकता है। देखो कि मुद्रा की विशेषता नहीं है, तो ये हो गया, ये हो गया, इस तरह से। इसका तात्पर्य है कि लोग अपनी धन तथा संपदा को मुद्रा में रख सकते हैं, यानी आपके पास कितना धन है, संपदा क्या है, सोना, चांदी, जमीन, मकान, गाड़ी इत्यादि चीज़ें संपदा में आती हैं। मुद्रा भी मूल्य का भंडार है। आपके पास मान लो एक लाख रुपए रखे हुए हैं, इसका मतलब कि आपके पास इतनी मुद्रा है, उससे आप उस मूल्य की कोई भी चीज़ खरीद सकते हैं। मुद्रा मूल्य के संचय के रूप में भी कार्य करती है, मूल्य का संचय इकट्ठा करना। मुद्रा के मूल्य का तात्पर्य मुद्रा की क्रय शक्ति से है, खरीदने की शक्ति। मुद्रा का मात्र भंडार नहीं है, मुद्रा कोई एक भंडार नहीं है, अन्य वस्तुओं संपदाएं भी मुद्रा के भंडार का कार्य करती है तथा इस संदर्भ में मुद्रा से अधिक उपयोगिता है। मुद्रा की मूल्य के भंडार के रूप में मुद्रा विशिष्ट है और सर्वाधिक तरल परिसंपत्ति है। मुद्रा क्या है? तरल यानी लिक्विड, कहीं भी ले जाओ और कहीं भी किसी भी चीज़ में बदल लो, आपकी जो इच्छा है वो आप खरीद लो। अब ज़मीन है, संपत्ति है, उसको आप एक जगह से दूसरी जगह ले, ले जा नहीं सकते, जब चाहें तब बेच नहीं सकते, मगर मुद्रा का आप जब चाहें जो खरीद सकते हैं। तो धन जो है वो एक तरल संपत्ति है और क्रय शक्ति के साथ ही एक मूल्य का संचित भंडार है। इस प्रकार मुद्रा वह वस्तु है जो सामान्य रूप से विनिमय का माध्यम है, ठीक है, यानी लेन देन का माध्यम है, मूल्य का मापक है कि कितना मूल्य है, तो मुद्रा में मापेंगे ना कोई चीज़ कितनी कीमती है, कितनी सस्ती है। मूल्य का संचय है कि आपके पास इतना मूल्य है, आप इतनी चीज़ें खरीद सकते हैं। स्थगित भुगतानों के मानक के रूप में, जैसे आपको चुकाना है कुछ समय बाद, तो वो भी आप मुद्रा के रूप में चुका सकते हैं। तो ये इसके मुद्रा के क्या है, पहचान है। वाकर और हार्टले विदर्स के अनुसार मुद्रा वह है जो मुद्रा का कार्य करे। तो अब मुद्रा का कार्य करें यानी कि मूल्य का कार्य करें। अब आजकल नगद रुपए के बजाय ऑनलाइन भी, हालांकि वहाँ संख्या ही जाती है केवल कि वो पैसे कट गए खाते से उसको भेज दिए, तो वो भी मुद्रा का काम कर रहा है। चेक भी मुद्रा का काम कर देता है, चेक का एक कागज़ का टुकड़ा काट के दिया साइन करके, वो भी काम कर रहा है। तो मुद्रा का कार्य करे वही मुद्रा है। क्राउथर के अनुसार मुद्रा की परिभाषा किसी भी वस्तु के रूप में दी जा सकती है, जिसे साधारणतः विनिमय का माध्यम स्वीकार किया जाता हो। लेन देन अगर सोने चांदी से हो रहा है, चाहे ऑनलाइन हो रहा है, चाहे कोई चेक से हो रहा है, वो सब मुद्रा का ही रूप है। तो जो मूल्य के मापक के रूप में और मूल्य के संचय का कार्य करती हो, ठीक है, तो ये मुद्रा का व मुद्रा के अन्य कार्य और अर्थव्यवस्था में भूमिका। मुद्रा यानी कि मुद्रा का नाम लेते आपके दिमाग में रुपया या डॉलर आना चाहिए। मुद्रा की सहायता से मूल्य का हस्तांतरण सुविधाजनक हो जाता है। मुद्रा अर्थव्यवस्था में साख का आधार प्रदान करती है। साख क्या होता है? ऋण, लेन देन जो होता है ना, साख ऋण। अपनी आय का एक हिस्सा बैंकों में मुद्रा के रूप में जमा करवाते हैं। जैसे मान लीजिए आपके पास जो अतिरिक्त शेष है उसको बैंक में जमा करवा देते हैं। इस जमा धन से बैंक साख का सर्जन करते हैं, यानी लोगों के पास जो रुपया है बैंक में डाल दिया कि भाई एफडी करवा दी या बचत खाते में डाल दिया, बैंक के पास वो रुपया पड़ा है, बैंक उसी रुपये को फिर लोगों को दे देता है लोन के रूप में। तो साख का मतलब यहाँ सीधा सीधा अर्थ क्या हो गया? लोन। वैसे साख होती है ना कि भाई समाज में इसकी साख है, अगर आपका व्यवहार अच्छा है तो लोग आपकी प्रशंसा करते हैं, आपको रुपए उधार दे देते हैं, आपके नाम पे दुकान से सामान दे देते हैं, तो साख हो गई, क्रेडिट। बैंक में साख का सीधा मतलब हुआ कि आपकी साख तभी आपको लोन दे रहा है बैंक, तो यहाँ सीधा अर्थ लोन से लगाएँ। मुद्रा ने पूंजी को गतिशीलता प्रदान करके भी अर्थव्यवस्था में महत्वपूर्ण भूमिका का निर्वहन किया है। पूंजी में तो क्या है, कैपिटल में कोई भी चीज़ आ जाती है, आपके पास गाड़ी है, दुकान है, वो सब पूंजी है। उसको गतिशीलता किससे आ जाएगी? मुद्रा से आ जाएगी, एक्टिविटी। मुद्रा के कारण ही पूंजी को एक उद्योग से दूसरे उद्योग में और एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाना संभव हुआ। जैसे मान लीजिए आपके शहर में आपके पास ज़मीन है, आपको उसकी बजाय आपको दूसरे शहर में लेनी है, तो आप ज़मीन उठा के वहाँ ले जा नहीं सकते। वहाँ पेमेंट किया उसको बेची, वहाँ पेमेंट किया वहाँ खरीदी, बस। मुद्रा की सहायता से ही बचतों को निवेशों में परिवर्तित किया जाना संभव हुआ। आपके पास जो बचत है, अधिशेष है, उसको कहीं और खर्च कर दिया पैसे कमाने के उद्देश्य से। निवेश, इन्वेस्टमेंट क्या होता है? लाभ कमाने के उद्देश्य से खर्च किया गया पैसा। आपके पास पैसा है, एक तो आपने खा लिया, पी लिया, कपड़े पहन लिए और उड़ा दिए, पार्टी कर ली, घूम लिए, वो है खर्च। एक आपके पास जो पैसा है उससे आपने किसी दुकान में किसी सामान को खरीदा और आप उसको बेचते हैं कि हम इससे लाभ कमाएँगे, इन्वेस्ट किया आपने, वो निवेश है। अर्थव्यवस्था में बचत करता तथा निवेशक दो अलग अलग वर्ग है। एक तो जो बचत करता है, एक निवेश करता है। बचत करता अपनी बचतों को मुद्रा के रूप में बैंक आदि वित्तीय संस्थाओं में जमा करवा देता है। यानी सभी लोग निवेश नहीं करते ना, क्योंकि सभी ये सोचते हैं कि भाई निवेश कहाँ करें, अभी बचत कर लेते हैं, ज़रूरत में वापस काम में ले लेंगे। ये संस्थाएँ व्यवसायियों को निवेश हेतु मुद्रा उधार दे देती है। अब आपके पास रुपए पड़े हैं, मान लीजिए पाँच लाख, आपने बैंक में रख दिए, एफडी करवा दी। अब बैंक में रुपए पड़े थोड़ी रखेंगे कि आपने जो गड्डी जमा करवाई वो ही आपको वापस देंगे, ऐसा नहीं है। वो उन रुपयों को आगे दे देते हैं लोन में। कई लोग लोन लेके बिजनेस करते हैं, तो वो जो लोन है, बैंक क्या करती है फिर मुद्रा आपकी बचत कोई इन्वेस्ट कर रहा है उसको दे दी, जिम्मेदारी बैंक की आके आपको वो लौटाएगी। तो फर्म या व्यवसायी मुद्रा को किसी उत्पादक के निवेश में लगा देते हैं, कोई फैक्ट्री या कोई और में। इससे अर्थव्यवस्था की उत्पादन क्षमता में वृद्धि होती है। आपके पास जो पाँच लाख रुपए पड़े थे, आपका न तो आपको वो व्यक्ति मिलता सीधा जिससे कि वो किसी फैक्ट्री में लगाना है, उससे आपका व्यवहार नहीं, आपके डर रहता क्या पता वापस देगा नहीं देगा। बैंक पर आपका भरोसा है, बैंक एक स्थायी चीज़ है, बैंक आपको वापस देगी। बैंक ने उसको दिया है तो बैंक का काम है उससे लोन वापस कैसे रिकवर करें। तो इस तरह से क्या होता है कि अर्थव्यवस्था जो है उसमें गति आती है और उसकी क्षमता में वृद्धि होती है। अर्थव्यवस्था आर्थिक विकास के पथ पर अग्रसर होती है, क्योंकि बैंक उसमें माध्यम आ गया ना मुद्रा के लिए। तो निवेश क्या है, छोटे-छोटी चीज़ें हैं और यहाँ से छोटे-छोटे क्वेश्चन आ सकते हैं, ध्यान रखें।
निवेश का तात्पर्य उस व्यय यानी खर्च से है जो अर्थव्यवस्था में वास्तविक उत्पादक संपदा के स्टॉक में वृद्धि करता है, यानी उत्पादकता बढ़ाने के लिए जो है जो खर्च किया जाता है, पैसे कमाने के लिए, लाभ कमाने के लिए जो खर्च किया जाता है वो निवेश है। मुद्रा के द्वारा ही उपभोक्ता अधिकतम संतुष्टि या कल्याण की स्थिति को प्राप्त करता है। जैसे मान लीजिए आप कोई सामान खरीदते हैं तो मूल्य देखकर ही आप सबसे ज़्यादा खुश हो सकते हैं। उसके बदले आप कोई वस्तु देके आपने मोबाइल खरीदना चाह रहे हैं, बदले में वो कह दिया कि इसकी कीमत का कोई वस्तु ले आओ, क्या वस्तु ले जाएंगे आप बताओ। चूंकि मुद्रा आसानी से विभाज्य है, अतः उपभोक्ता अपनी मुद्रा को विभिन्न वस्तुओं और सेवाओं पर इस प्रकार व्यय कर सकता है कि उसे अधिकतम संतुष्टि प्राप्त हो। तो आपने रुपए कमाए, फिर आपकी जैसे इच्छा है कि आपको कपड़ा लाना है, अ, सामान लाना है खाने का, राशन का, या आपको सुविधा का सामान लाना, आप अपनी इच्छा से उसको खर्च कर सकते हैं मुद्रा को। तो मुद्रा का आविष्कार तो गजब की चीज़ है ना, सोचा नहीं ना कभी इनके बारे में, अब पढ़ा तो सोचा होगा। मुद्रा उपभोक्ताओं को वस्तुओं के चुनाव की स्वतंत्रता भी प्रदान करता है। ये आपके पास पैसे हैं, जिस हिसाब से आप लेके गए हैं जेब में, मान लो पाँच हज़ार लेके गए तो आप उस हिसाब से खरीदने का सोचेंगे। दस हज़ार ले गए, बीस हज़ार ले गए, तो आपको आज़ादी देता है कि आप क्या लेना चाहते हैं, आप किस हिसाब से। मुद्रा उत्पादन के क्षेत्र में भी महत्वपूर्ण भूमिका अदा करती है। मुद्रा के द्वारा श्रम विभाजन और विशिष्टीकरण को अपनाने से बड़े पैमाने पर उत्पादन संभव हो पाया है। यानी आपने जितना मेहनत की उस हिसाब से आपको भुगतान मिल गया। आप विशेषज्ञ हैं, जानकार हैं, होता है ना मिस्त्री होते हैं, अलग-अलग एक्सपर्ट होते हैं, वो ज़्यादा पैसे लेते हैं, कोई कम लेते हैं। कुशल मजदूर, अकुशल मजदूर, कि उसको पता ही नहीं, उसको केवल थोड़ा बहुत काम करना आता है, तो विशिष्टीकरण। तो इन सब से क्या है, उत्पादन भी बढ़ा। विशिष्टीकरण तब घटित होता है जब एक आर्थिक संसाधन एक विशिष्ट वस्तु या सेवा को उत्पादित करता है। जब उत्पादक कार्य को विभिन्न श्रमिकों में उपविभाजित कर दिया जाता है तो प्रत्येक इकाई श्रम, वस्तु या सेवा के उत्पादन में एक विशिष्ट कार्य करता है, तो इसे श्रम विभाजन कहते हैं। समझ गए होंगे कि अलग-अलग श्रम जिम्मेदारी होती है। कोई सुपरवाइजर होता है हेड, कोई मजदूर होता है, कोई फोरमैन होता है, होता ना अलग-अलग, कोई होता है उसमें ठेकेदार जी होते हैं, कोई मजदूर होते हैं, तो सबका अलग-अलग उनके काम के अनुसार उनको भुगतान कर देते हैं, तो श्रम विभाजन हो जाता है। ऐसे मान लो पैसे नहीं देते तो काम कैसे चलता, क्या देते उनको? मान लो ठेकेदार है, उसको भी कहा कि ठीक है बाजरी ले जाओ, गेहूं ले जाओ, अनाज ले जाओ, ठीक है, मजदूर को कह दिया गेहूं ले जाओ, तो बात नहीं बनती ना। तो मुद्रा आने से श्रम विभाजन हुआ।
तो श्रम विभाजन और विशिष्टीकरण से उत्पादक की कुशलता में वृद्धि होती है। आप ये चाहेंगे कि यार हम भी एक्सपर्ट बने, तो क्योंकि हम अगर एक्सपर्ट होंगे, इस चीज़ के ज़्यादा जानकार होंगे, तो क्या होगा, मुद्रा जो है वो ज़्यादा मिलेगी। तो इसलिए कुशलता में वृद्धि होती है तथा उत्पादकता का उच्च स्तर प्राप्त होता है। मुद्रा के अभाव में आप देखते हैं ना, जैसे लोग बीटेक वगैरह करते हैं, एमबीए करते हैं, ठीक है, आईआईटी वगैरह, आईआईएम, फिर वो बड़ी-बड़ी कंपनियों में उनको पैकेज मिलता है, गूगल के सीईओ है उनका पैकेज सुनते हैं, तो क्या है उनका वहाँ योगदान? उनका मानसिक स्तर का कुशलता का तो योगदान है। मुद्रा के अभाव में समस्या यह थी कि जो उत्पादन प्राप्त हुआ उसका उत्पादन में संलग्न सभी इकाइयों में वितरण कैसे हो। भाई अब सभी को किस प्रकार से बराबर बराबर बांटें, कम दें, ज़्यादा दें, कितना दें। ज़्यादा का भी वो क्या करें, अनाज लेके, मान लो अनाज हो या कोई और हो, तो मुद्रा के माध्यम से उत्पादन में संलग्न विभिन्न उत्पादक इकाइयों में उत्पादन का वितरण संभव है। प्राप्त कुल उत्पादन या वस्तु को विभाजित किया जाना सदैव संभव नहीं है। जैसे मान लो अब कोई वस्तु उत्पादन हुई, उसके बराबर बराबर टुकड़े हो सभी चीज़ों के, संभव नहीं है। लेकिन इसके मूल्य का मुद्रा के माध्यम से सभी आवश्यक इकाइयों में उचित आर्थिक नियमों का पालन करते हुए वितरण बांटा जा सकता है। मुद्रा के कारण ही राष्ट्रीय तथा अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में तेज वृद्धि संभव हुई है। वस्तु विनिमय प्रणाली में व्यापार का क्षेत्र सीमित होता है। कोई वस्तु लेनी है उसके बदले वस्तु ले जाओ, तो या तो ऊंच के ले जाओ या गाड़ी में ले जाओ, खर्चा हो जाएगा ना। बदले में सोना चांदी देना है तो भी सोने चांदी का भी क्या करेगा फिर वो, आगे कितना काम मिलेगा, कहाँ उसको तोड़ेगा, टुकड़ा करेगा, कितना कितना देगा, कहाँ वो उसकी शुद्धता जांचेगा। तो इतनी अधिक मात्रा में व्यापार संभव नहीं होता। तो समझ गए होंगे मुद्रा के कार्य। वर्तमान समय में अब आपके मुद्रा की चीज़ समझ में आ गई होगी, कुछ चैप्टर क्लियर हुआ होगा, या फिर क्लियर है तो भी आपको ये पता लगा कि इस किताब में क्या दे रखा है। और छः से दस तक की किताबें जो है ना मित्रों, वो एक तरह से बेस है। कई विद्यार्थी पूछते हैं कि केवल हम छः से दस पढ़ रहे हैं, पर्याप्त है क्या? हालांकि अब इसका उत्तर हाँ या ना में देना तो थोड़ा जटिल है, क्योंकि उन्होंने कहा है कि बारह तक का स्तर, तो कुछ क्वेश्चन थोड़े से कठिन दे सकते हैं वो, मगर छः से दस तक आपने पूरा पढ़ रखा है तो मेरे ख्याल से नब्बे प्रतिशत तक सवाल इन्हीं में से पुटअप होंगे। और काफ़ी आपको लग रहा इजी है कि छः सात आठ, आप किताबों को पढ़ते हैं ना तब देखते हैं कि कितना गहन मैटर इनमें दे रखा है। और इसी गहन मैटर के आधार पर हमने क्वेश्चन तैयार किए हैं दोस्तों। आप लोगों ने अब तक शायद देख लिए होंगे, कुछ मैंने वीडियोज़ भी लगा रखे हैं आपको सैंपल पेपर के रूप में, जिसमें सभी किताबों का सार के रूप में, निचोड़ के रूप में सौ सौ क्वेश्चन जो है प्रत्येक पुस्तकों से तैयार किए हैं। फिर कंबाइंड क्वेश्चन और तैयार किए हैं। तो छः से दस तक की सामाजिक विज्ञान की पुस्तकों के करीब आठ सौ प्रश्न, फिर हिंदी के, मनोविज्ञान के, शिक्षण विधियों के अलग से करीब तीन हज़ार प्रश्नों का संग्रह है हम आपको दे रहे हैं yes Guru एप के ऊपर।
तो वहाँ आप yes Guru एप डाउनलोड कर सकते हैं, मात्र तीन mb का है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। और फिर आप जो है वहाँ Test सीरीज जो है उसके पहले डिस्क्रिप्शन पढ़ लेवें, डिटेल पढ़ लेवें, फिर आपको जो है वो आपके समझ में आएगा कि क्या मैटर है। तो ये क्वेश्चन है एक तरह से। वर्तमान समय में राज्य के कल्याणकारी स्वरूप को अत्यधिक बल मिला है। कल्याणकारी का मतलब है कि सरकार, लोकतंत्र, राज्य का काम है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की भलाई हो, वो कल्याणकारी रूप होता है। राज्य या सरकार द्वारा अपनी जनता के कल्याण हेतु अनेक योजनाएं चलाई जा रही हैं। इन योजनाओं पर सरकार को अत्यधिक व्यय करना होता है। इस व्यय की पूर्ति सरकार कर और सार्वजनिक ऋणों से करती है। एक तो कर लेती है जनता से और लोन भी लेती है सरकार विदेशी बैंक इत्यादि से, जो मुद्रा के रूप में ही प्राप्त किए जा सकते हैं। वर्तमान में मानव का विकास जिस स्तर पर पहुंचा है, आज आप देखते हैं बड़ी-बड़ी बिल्डिंगें, इमारतें, अंतरिक्ष में व्यक्ति पहुंचा, तो ये सब पुल वगैरह, सड़कें, ये सब किस वजह से संभव हुआ? मुद्रा की वजह से। मुद्रा के आविष्कार से ही संभव हुआ है। संभवतः मनुष्य के जीवन का ऐसा कोई क्षेत्र नहीं है जहाँ मुद्रा की कोई भूमिका नहीं हो। मुद्रा एक साधन है, वह साध्य नहीं है, ये ध्यान रखना। मुद्रा एक साधन है, साध्य नहीं है। साध्य मतलब जैसे मान लो पैसे कमा लिए तो पैसे हम खाएंगे नहीं, न हम पैसे पहनेंगे। सर्दी लग रही है तो पैसे नहीं ओढ़ेंगे, नोट ओढ़ के सो गए, वहाँ कंबल ओढ़नी पड़ेगी, मगर कंबल लाएंगे कहाँ से? मुद्रा से। ठीक है, तो मुद्रा एक साधन है, साध्य नहीं है। वस्तुएं खरीदने का, सुख सुविधा का, सेवा का, सेवा लेने का, सेवा का मतलब वो नहीं कि पाँव दबवाना, सेवा का मतलब विभिन्न प्रकार के जो मार्केट में जो काम धंधे उपलब्ध है वो सेवा क्षेत्र। तो मुद्रा मेरे ख्याल से ये टॉपिक पढ़ने से आपके कुछ और क्लियर हुआ होगा। अब हम देखते हैं बचत और साख। जैसे मान लीजिए बचत, तो आप लोगों ने भी थोड़ी बहुत छोटी मोटी ज़्यादा बचत कर रखी होगी, नौकरी लगेंगे, दुआ करते हैं और ज़्यादा बचत करेंगे, ठीक है। तो वित्तीय संस्थाओं के संबंध में गहनता से जानने के लिए वित्तीय संस्थाएं कौन सी होती है? बैंक वगैरह इत्यादि। कि बचत और साख की अवधारणाओं को समझना जरूरी है कि बचत क्या है और साख क्या है। बचत वैसे तो आप सीधा सोचेंगे कि बस आपने मान लो महीने के कमाए दस हज़ार, दो हज़ार बचा लिए तो बचत है, मगर थोड़ी अर्थव्यवस्था के हिसाब से साख क्या है? साख की आपकी गली मोहल्ले में अच्छी साख है, लोग कहते हैं आओ सा आओ सा, वो तो है ही। बैंक में साख का मतलब है कि बैंक ने आपको लोन दिया कि नहीं दिया, तो वो साख है। तो अवधारणा को समझें। बचत और साख की अवधारणा को समझने के लिए हम निम्नलिखित तीन स्थितियों पर विचार करते हैं। स्थिति एक, पंकज राजस्थान के सीकर जिले के कटराथल गांव, जीके के हिसाब से कटराथल याद है आपको? यहाँ पर वो किशोरी देवी की अध्यक्षता में एक विशाल सम्मेलन हुआ था, 1931 की घटना है शायद, याद होगा आपको, किसान आंदोलन के दौरान। कक्षा नौ राजस्थान अध्ययन में है और राजस्थान अध्ययन दस अभी बाकी है दोस्तों, करवाएंगे। बारहवीं के मनोविज्ञान बाकी है, करवाएंगे, चिंता नहीं करें, मार्च मार्च में करवा देंगे।
तो अपने माता पिता, दो भाई और एक बहन के साथ रहता है। माता पिता है, ठीक है, और दो भाई है और एक बहन है, एक खुद है, तो कितने हो गए? चार, दो छः लोग हो गए। वह एक शिक्षित और ऊर्जावान युवक है, आप लोगों की तरह। उसने एक अच्छे संस्थान से व्यावसायिक शिक्षा प्राप्त की। व्यावसायिक शिक्षा का मतलब बीएड या कोई एमबीए इत्यादि। और वह अपना स्वयं का व्यवसाय करना चाहता है, कोई दुकान उकान। उसके पास व्यवसाय के अनेक विकल्प है, उसे बाजार की अच्छी समझ है, वह व्यवसाय का तरीकों को भली प्रकार जानता है, फिर भी पूंजी के अभाव में वह स्वयं का व्यवसाय स्थापित नहीं कर पा रहा। क्या करे, जानते तो अपनी भी बहुत है और दाम चाहिए, है ना। तो उसके पिता पर एक सामान्य कृषक है और जो परिवार की आवश्यकताओं को पूरा कर पाते हैं। इस स्थिति में व्यवसाय स्थापित करने हेतु पंकज के पास मात्र विकल्प है कि वह आवश्यक पूंजी उधार प्राप्त करें। ठीक है, तो दाम कहाँ से लाएगा वो? उधार। उधार कौन देगा? गली मोहल्ले से किसी सेठ साहूकार से लेगा तो बदले में वो सोना चांदी रखवाएगा और दो रुपये कम से कम सैकड़ा ब्याज लेगा। दो रुपये सैकड़ा का मतलब हुआ चौबीस प्रतिशत, यानी सौ रुपये अगर आपने लिए तो एक साल के बाद एक सौ चौबीस रुपये, तो महीने के दो रुपये, बारह महीने के चौबीस रुपये, तो चौबीस प्रतिशत। किसी भी बैंक में लोन पर चौबीस प्रतिशत ब्याज दर नहीं है, मगर गली मोहल्लों में चौबीस प्रतिशत यानी दो रुपया सैकड़ा एक नॉर्मल बात है। हम दोनों की कमियां भी देखेंगे कि कौन सा फायदा, फायदा तो देखो उस बैंक वाले में ही है, मगर वो मिलता नहीं है। क्यों? क्योंकि वहाँ थोड़ा सा आपके साथ चाहिए, कागजात चाहिए, कोई बैंक इतने आसानी से भी आपको सीधा गए और तुरंत दे दिया कि लो, जबकि गली मोहल्ले में दो रुपये तीन रुपये वाले क्या करते हैं कि आपको तुरंत दे देते हैं, तो वो थोड़ा उसकी इस वजह से वो ज़्यादा चलता है। संजय झुंझुनू जिले के राजपुरा गांव में रहता है। उसके माता पिता वृद्ध है और उसके सामान्यतः पिता बीमार रहते हैं। तीन भाई बहनों में वह सबसे बड़ा, यहाँ तीन और दो पाँच है। परिवार का एकमात्र कमाने वाला सदस्य है संजय। उसके पास दो हेक्टेयर का छोटा सा खेत है। हेक्टेयर आप जानते होंगे सौ बाई सौ जो है वर्ग मीटर, शायद यही होगा ना। तो वह इसी खेत में कृषि कार्य करके प्राप्त आय से अपने परिवार का गुजारा चलाता है। परिवार के सभी सदस्यों की आवश्यकताओं को पूरा करने का दायित्व उसी का है। कृषि कार्य से प्राप्त होने वाली आय उसके परिवार की आवश्यकताओं को पूरा करने हेतु अपर्याप्त है। क्यों? क्योंकि पिताजी की मान लो दवाइयाँ, परिवार का सब कृषि से इतना नहीं है, वो भी बारह नहीं कृषि से। परिवार की मूलभूत आवश्यकताओं को संतुष्ट करने तो आवश्यक है कि संजय किसी व्यक्ति या संस्था से आवश्यक धन उधार प्राप्त करें। अब यहाँ देखो संजय जो है वो धन ले रहा है परिवार के खर्चे के लिए, और ऊपर वाला जो था पंकज वो ले रहा है बिजनेस के लिए। तो फर्क आया ना दोनों में। तो संजय तो जो है वो और ज़्यादा गरीबी की स्थिति में जा सकता है, जबकि पंकज जो है वो प्रोग्रेस की ओर जा सकता है। नितेश और उसकी पत्नी चांदनी जयपुर में रहते हैं। नितेश एक बैंक कर्मी है, उसकी पत्नी भी सरकारी सेवा में, दोनों नौकरी वाले हैं देखो, हाँ तो दोनों मितव्ययी भी है, ये तो है ही, और शिक्षक है तो थोड़ा सा कहते हैं ना शिक्षक तो ज़्यादा मितव्ययी होते हैं, तो उन्हें विरासत में भी अच्छा आर्थिक उधार मिला है, माता पिता भी कुछ रहे होंगे। दोनों अपनी आय के छोटे से हिस्से से अपनी मूलभूत आवश्यकताओं को संतुष्ट कर लेते हैं। भी खाली एक की बहुत है, है ना, नितेश नितेश वालों घर खर्चो चाल जा, चांदनी वाला बच जावे जिया जिया, ठीक है। अतः इनके पास क्या है, बचत है। तो आय का एक पर्याप्त हिस्सा बचत के रूप में रह जाता है, बैंक में है जी रह जा, तनख्वाह खर्च करने की जरूरत ही कौन पड़े। तो वो क्या करेंगे, तो यहाँ स्थिति एक में पंकज को स्वयं का व्यवसाय स्थापित करने के लिए क्या चाहिए, ऋण। संजय को घर खर्चा चलाने के लिए क्या चाहिए, ऋण। दोनों को ऋण की आवश्यकता है। अर्थशास्त्र में ऋण या उधार प्रदान करने को ही साख प्रदान करना कहा जाता है। याद रखना, यहाँ से सीधे क्वेश्चन बन सकते हैं प्यारे बच्चों, ठीक है। तो बोलचाल की भाषा में साख शब्द वित्तीय सुदृढ़ता की प्रतिष्ठा भी बताता है। जैसे क्रेडिट कार्ड होता है ना, आपका बैंक के साथ लेन देन अच्छा है तो बैंक आपको क्रेडिट कार्ड दे देती है कि आपकी साख है, तो आप बिना बैंक में पैसे हुए भी आप पचास हज़ार तक या एक लाख उसकी जो लिमिट होती है उतना आप खरीद सकते हैं, क्योंकि बैंक को पता है कि ये व्यक्ति खरीद कर भागेगा नहीं, इसका रिकॉर्ड अच्छा है और वो चुका देगा। तो बोलचाल की भाषा में साख वित्तीय ये हो गया। इसके आधार पर, इसके आधार पर व्यक्ति या संस्था भविष्य में भुगतान के वायदे के आधार पर ऋण प्राप्त कर सकते हैं कि भाई हम दे देंगे, एक बार दे दो उधारे। कई तो मीठे बोल के भी ले लेते हैं, फिर चुकाते नहीं हैं, फिर मुंह फेर लेते हैं। एक कहावत है ना, कल बेर नहीं बन तो देर बांध लो। कई लोगों की आदत होती है, पैसे ले लिए तब तो उधार लेने आए तो मीठे बोले, फिर दे दिया तो कहीं खावा के, ऐसे बोलते हैं वो। तो ऐसी स्थिति में क्या होता है, साख उसकी चली जाती है चौपट, या बगैर नगद भुगतान किए वस्तुएं सेवाएं प्राप्त कर सकते हैं। स्पष्ट है कि अर्थशास्त्र में साख शब्द का उपयोग ऋण के वित्तीयन यानी ऋण के लिए वित्त उपलब्ध करवाने हेतु किया जाता है। तो साख का क्या मतलब हुआ, ऋण, लोन। और लोन में अपन क्या लेंगे, धन लेंगे, और तो क्या लेंगे, तो लोन के लिए धन लेना। जिस प्रकार विनिमय में एक पक्ष वस्तु क्रय करता है, दूसरा पक्ष विक्रय करता है। क्रय यानी खरीदना, विक्रय यानी बेचना। क्रय विक्रय एक ही सौदे के दो पक्ष है, यानी आपने इसी पेन को ले लेते हैं या चेंज करो, चलो ये चेंज कर लेते हैं। उदाहरण में ये पेन मैंने खरीदा बीस रुपये में, दुकान वाले ने दिया, मैंने लिया, दोहरी दोहरी प्रक्रिया हो गई ना, क्रय विक्रय दोनों हो गए साथ, ठीक है।
तो सौदे के इसी प्रकार वित्त या कोष के लेन देन में एक पक्ष उधार लेगा, दूसरा उसको उधार देगा, ठीक है, तभी तो होगा। तो इस प्रकार वित्तीय लेन देन में जितनी राशि ऋण की प्राप्त होगी उतनी ही राशि प्रदत्त साख की होगी। यानी साख का मतलब सीधा सीधा बात है लोन, ऋण। स्थिति तीन पर विचार करें, ठीक है, तो हम पाते हैं कि नितेश तथा चांदनी के पास आय का बड़ा हिस्सा अप्रयुक्त रह जाता है, खर्च कर लिया, बच गया, क्या करें, बैंक में डाल दो। आय का वह भाग जिसे उपयोग नहीं लिया गया बचत कहलाता है, ध्यान रखना, आय का वह भाग, ये शब्दावली देख लो आप, जिसे उपभोग नहीं किया गया, खर्च नहीं किया गया, बचत कहलाता है। और लाभ कमाने के लिए खर्च किया गया निवेश कहलाता है। अतः उपभोग पर आय का आधिक्य ही बचत है। उपभोग पर आय ज़्यादा है, यानी खर्च कम और आय ज़्यादा। आमदनी अठन्नी खर्चा रुपया नहीं, आमदनी रुपया खर्चा अठन्नी, तब वो क्या है, बचत है। यहाँ अनेक प्रश्न उत्पन्न होते हैं, अब आपके हुए या नहीं हुए, पाठ में जरूर हो गए। पंकज को व्यवसाय स्थापित करने तो पूंजी कहाँ से उपलब्ध होगी? या तो अड़ोस पड़ोस से, कोई सेठ साहूकार रिश्तेदार से, या बैंक से। संजय को परिवार की आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए ऋण कहाँ से मिलेगा? नितेश और चांदनी बचत को कहाँ सुरक्षित रखेंगे? घर में रखें तो चोर उच्चकों का डर, किसी को उधार दें तो वापस नहीं लौटाने का डर, तो क्या करेंगे वो? तो क्या नितेश चांदनी बचनों को सीधे ही पंकज या संजय को उधार दे सकते हैं? नहीं देख सकते। क्यों? क्योंकि उनको क्या पता कहाँ संजय और कहाँ पंकज है। एक झुंझुनू बैठा है, एक सीकर बैठा है, एक जयपुर बैठा है, शेखावाटी के तीनों। तो नहीं, जयपुर शेखावाटी ने चूरू, चूरू आता है शेखावाटी में। तो नितेश तथा चांदनी द्वारा पंकज तथा संजय को सीधे ही उधार दिए जा तो जा सकते हैं, लेकिन इनकी अनेक व्यवहारिक समस्याएं उत्पन्न हो सकती है कि वो उसको वापस देगा या नहीं देगा। चांदनी यह नहीं जानते कि पंकज तथा संजय का आर्थिक व्यवहार कैसा है, है ना, तो उन्हें ऋण देने में अपनी गाड़ी कमाई डूबने का भय रहता है। द्वितीय, उसके किसी कारण से उन्हें पैसे की अचानक आवश्यकता होती है तो संजय और अल्प सूचना पर पैसे लौटाने में असमर्थ है। मान लो वापस जरूरत पड़ी, अब पंकज को नहीं, ये चांदनी को वापस जरूरत पड़ी, मान लो मोबाइल खरीदना है, गहना खरीदना है, तो पंकज या संजय देगा नहीं कि एक बार रुक जाओ, दो साल रुको, तो, तो इसलिए लॉन्ग टर्म नहीं दे सकते। तृतीय, यह भी संभव है कि नितेश और चांदनी का पंकज और संजय से कोई परिचय नहीं हो, तो वास्तविक रूप से देने वाला और अंतिम रूप से ऋण लेने वाला दोनों अलग-अलग पक्ष होते हैं और उनके बीच एक सेतु की आवश्यकता होती है। यानी वो कोई एक ऐसी जगह जाए जहाँ वो भी हो और वो भी हो और कोई एक तीसरा व्यक्ति बीच में हो, तीसरी संस्था कोई बीच में हो, और वो संस्था कौन होती है? बैंक। तो एक पूरी भूमिका से आपके समझ में आ गया होगा कि बैंक जो है वो किस तरह से काम करती है।
तो यह भूमिका वित्तीय मध्यस्थ कहलाता है। अब आगे वित्तीय मध्यस्थ, मध्यस्थ का मतलब बिचौलिया, वित्तीय यानी धन, धन से संबंधित लेने वाला बिचौलिया। तो बैंक क्या करता है, बैंक तो सभी से कहता है आने दो, आने दो, चाहे छोटी बचत है तो भी ले आओ, बड़ी बचत बचत है तो भी ले आओ और वापस भी ले जाओ, ठीक है। परंतु इतना आसानी से नहीं, एक प्रोसेस होती है। वित्तीय मध्यस्थ वे संस्थान या फर्म है, ध्यान रखना, वे संस्थान या फर्म है जो वित्तीय बाजार में जमाकर्ता और उधार लेने वालों के बीच एक सेतु या मध्यस्थ का कार्य करते हैं। थोड़ा मैं चाहता हूँ क्षमा की ये किताब जो है थोड़ी सी ऐसे टेढ़ी मेढ़ी है, ठीक है, परंतु आप ऐसे टेढ़े होने की आवश्यकता नहीं। मैं कोशिश कर रहा हूँ कि मैं ही टेढ़ा होकर आपके लिए सीधा मैटर उपलब्ध करवा दूँ, जस्ट जोकिंग। तो बाजार में जमा करता उधार देने वालों के बीच एक सेतु का कार्य मध्यस्थ करते हैं। ये संस्थान उन व्यक्तियों से धन प्राप्त करते हैं और अपनी आय में में कम खर्च करते हैं और बचत करते हैं। जैसे चांदनी जैसे लोग उनसे ले लिया। जरूरी नहीं है कि सारे चांदनी जैसे ही हो, मतलब कई और भी सामान्य व्यापारी किसान भी कोशिश करते हैं बचत की। तब जिन व्यक्तियों और संस्थाओं को साख उपलब्ध करवा देते हैं जिसे उत्पादक और उपभोक्ता धन की आवश्यकता है। जब बचतकर्ता अपनी बचतों को उनके पास जमा करवाते हैं तो उन्हें उचित ब्याज प्राप्त होता है और धन डूबने का जोखिम भी बहुत कम होता है। कोई बैंक है तो उनको पता है कि सरकारी है या मान लो प्रतिष्ठित है तो डूबेगा नहीं। ब्याज भी देते हैं, कम देते हैं, दो रुपया सैकड़ा तो नहीं देंगे, यानी चौबीस प्रतिशत तो नहीं देंगे, परंतु वो आपको लगभग बचत खाते पर चार प्रतिशत, साढ़े चार, पाँच प्रतिशत, एफ डी पर छः से सात प्रतिशत। छः प्रतिशत का मतलब क्या हुआ? बारह प्रतिशत यानी एक रुपया सैकड़ा, छः प्रतिशत यानी आठ आना पचास पैसे। समझ गए होंगे आप बोलचाल में महीने के पचास पैसे, साल के छः परसेंट यानी सौ रुपये आपने जमा कराए तो एक साल बाद एक सौ छः रुपये ले जाओ, ठीक है। कहाँ? बैंक इत्यादि में। तो कहीं छः कहीं सात, अलग अलग योजनाएं होती है, अलग अलग, एक मोटे तौर पे मैंने आपको बताया है। तो उन, और जब बैंक देता है ना वापस ऋण देता है तो उस पर कितना लेता है? दस से लेके बारह प्रतिशत, और अपने को ब्याज देता कितना है? चार से लेके छः सात के बीच। तो ये बैंक की बचत हो जाती है, अपने को दिया इतना और खुद ले रही है इतना। कई बार उनका लोन डूब भी जाता है, विजय माल्या जैसे फरार हो जाते हैं, तो उसमें क्या होता है, बैंकों को कई बार नुकसान भी होता है। तो बैंक अपनी बचत से फिर अपने खर्चे चलाते हैं इस तरह से। तो जमाकर्ताओं के पास यह भी सुविधा होती है कि उन्हें जब जरूरत हो वे अपने जमाओं को तुरंत या अल्प सूचना पर वापस ले सकते हैं। मान लो आपको कल ही ज़रूरत पड़ी, कितने रुपए चाहिए, आपने दे रखे हैं, एफडी करवा रखे हैं, एफडी तुड़वाई, तो बैंक अपने पास नगद भी रखते हैं। इस प्रकार उधार देने वाले व्यक्तियों और संस्थाओं को भी वित्तीय संस्थाओं से अनेक लाभ प्राप्त होते हैं। वित्तीय संस्थाओं के पास सदैव धन की उपलब्धता बनी रहती है। ये उचित ब्याज दर तथा स्वीकार्य आसान शर्तों पर साख प्रदान करते हैं। बैंक एक महत्वपूर्ण वित्तीय मध्यस्थ है।
तो समझ में आ गया होगा वित्तीय मध्यस्थ क्या होता है, वित्त के हिसाब से जो बिचौलिया होता है वो। तो दोस्तों लगभग आधे घंटा का वीडियो बन गया है, ताकि आप बोर नहीं हो। पार्ट टू में हम जो बची हुई चीज़ें हैं वो देखेंगे, चेक वेक हम देखेंगे, वाणिज्यिक बैंकों के कार्य देखेंगे। काफ़ी अच्छा मैटर इसमें, देसी बैंकर क्या है, साहूकार क्या है और स्वयं सहायता समूह क्या है, चिट फंड क्या है, और फिर अभ्यास प्रश्न भी देखेंगे। ठीक है दोस्तों, तो मिलते हैं अगले वीडियो में। वीडियो अच्छा लगा है तो इससे क्या है, थोड़ा फीडबैक मिले, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लेना, और yes Guru एप को भी डाउनलोड कर लेना। इसी चैनल का आपका अपना ही ऐप है, वहाँ भी कुछ मटेरियल आप देख सकते हैं। धन्यवाद।